कि अगर आपको आपको स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे आज हम करेंगे एक्सिसाइज 5.2 का कोशन नुम्बर 3 थर्ड का 1st पार्ट आपको इस तरीके से एपी लिखी है गिवन है आपको निकालना है कि missing term कौन सी है तो missing term करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो हमारी आगी वली डिजिट यह 1st पार्ट की जो होती है वो ए होती है फिर a plus d a plus 2d क्लियर न यहीं समझाया था ना पहले भी कि यह a1 होता है यह a2 होता है आपका और यह a3 होता है तो 3 को रिप्रेजेंट करते हैं से 2 को करते हैं से और बन तो a का सिंगल ही रहता है अब given में ग्या है यह आपके पास 2 है आपने लिख दिया a हमारे पास 2 है जब हम missing word कोई सब भी term निकालेंगे तो हमारे पास क्या होगा हमारे पास a होना चाहिए और हमारे पास d होना चाहिए का करेंगे हमारे पास a है is equal to 2 and a की 3 हमें दे रखा है a plus 2d is equal to 26 यह है हमारे पास clear अब इस equation से हम d निकाल सकते हैं क्योंकि यह की value 2 इसमें पुटेंग कर देंगे 2 पीछे जाके minus हो जाएगा तो d आ जाएगा तो हम इसी को लेंगे सबसे पहले यह देखे 26 यह आपके पास 2 है ले रखा given है न दी मुझे निकालना है अब इससी सी तो आपका 2d 26 यह आपका 2 क्या था यहां plus तो पीछे आके क्या हो गया minus d 26 में से 2 आपने minus किया कितना आ गया 24 d जो 2 multiply हो तो इसरा के divide हो गया तो divide हो कि कितना answer आ गया यह देखिया ऐसे लिखेंगे पहले और फिर बता देंगे d हमारा 12 है क्या यह कोशन यहीं कतम है नहीं उसने आप first question कि recording यह नहीं पूचा कि n निकालो a निकालो d निकालो ऐसा कुछ नहीं पूचा उसने उसने का missing term निकालो जो missing है तो missing के लिए देखो मैंने इच फॉर्मूला समझाया ना अभी बताया कि यह गिवन है डी आपको निकालना पड़ेगा तो आपको एकुशन में खुद देखना पूचले एवन पूचले कुछ भी पूच सकता है तो missing time इस समय कौन सी है एक टू कि एक टू का फॉर्मूला क्या है एक प्लस डी देखो मैंने नीचे लिखा भी नहीं है यह एक प्लस डी एक आपका डिवन टू तो कि मैंने डी हमने अभी भी 12 निकाला डी 12 अब दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना answer 14 अब जो missing था वो आप अपने यहां लिख देना answer में हो गया question complete चलिए अब करते है next question second parts second parts में भी कुछ missing है क्या missing है a missing है सबसे पहले बार a2 गिवन है a3 missing है a4 गिवन पहले ऐसे लिख लेते हैं आप अब नीचे a तो a ही रहेगा यह गया है a plus d आप जब तक यह चीज़ नहीं लिखेंगे ना खुदी भी verify नहीं हो पाएंगे कि हमें करना गया है यह formula लिखने 3D clear? अब जो चीज हमें given है एक यह एक यह इनको लिखेंगे क्या क्या चीज है हमारे पास a plus g is equal to 13 right और दूसरी equation कौन सी है a plus 3D is equal to 3 right ना जब कभी ऐसी equation इससे पहले वाले question में एक ही question थी तो हमने उसकी putting उसमें कर दी ठीक हो गया, d आ गया हमारा लेकिन इस दो equation में क्या करेंगे तो elimination method लगेगा जो मैंने 3rd chapter में आपको पहले समझाया था 3rd chapter में elimination method से आप भी easily निकाल सकते हैं मैं या रफ में थोड़ा से समझाया देती हूं किस तरीके से यह देखें कि अलिबनेशन method ऐसा था कि जब हम इसको subtract करेंगे तो नीचे के sign चेंच कर देंगे अब बीच वाले sign की कोई value नहीं होती यह a minus में होगा उपर का a plus ही रहेगा तो यह cancel होगा यह d plus में 3 आपका minus में minus कर दिया मैंने तो कितना आएगा 2d आएगा ना इन दोनों को भी minus कर देंगे कितना 10 greater than sign plus का इसमें greater than 3 का क्योंकि इसकी value नहीं रहती plus की उपर वाले की value और यह इसके 3 की नीचे की value होती है तो वही sign नीचे आता है तो d आपका कितना आ गया यह 10 थ अधा जब हम इसको यहां ले आए minus के साथ इसको cancel कर दिया तो आपका answer minus 5 clear ना तो आप वही चीज हम लिखेंगे कि जब हमने इसको subtract किया कि सब्ट्रेक करेंगे किसमे equation first from equation second यानि दोनों को मैंने सब्ट्रेक किया तो वह रफवर करके आप डारेक्ट ऐसे भी लिख सकते हो कि हमारा answer यह क्लियर ना अब डी निकालेंगे वही जो मैंने अभी निकाला आपका डारेक्ट भी आप यहां लिख सकते हैं टाइम बेस्ट नहीं करेंगे दुबारा मैं क्लियर अब आपके पड़्डी है लेकिन दी आने से सिर्फ डी अगर यह मने या पुटेंग कर दिया तो यह नहीं मेरे पास तो मुझे ए भी चाहिए तो हम डी की पुटेंग आगर देंगे equation first में कर देंगे हमने D की पुटिंग किसमे की ? N equation first किसी में भी कर सकते हैं मेरी equation first यह हमारी equation second किसी में भी कर सकते हैं जैसे मैंने first में किया तो हम first को पले लिख लेंगे D की जगह आप लिखेंगे माइनस 5 13 आपका माइनस 5 प्लस माइनस माइनस हो गया ना जब यह पीछे जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस A की वैलू कितनी आ गई 18 अब हमारे पास A भी है और D भी है जब A और D दोनों होंगे तो हम A की जगह तो A की पुटिंग कर देंगे A और D को प्लस कर देंगे तो यह तो है हमारे अंसर हम कैसे वेरिफाइ होंगे हम इनको साइन को सॉल्फ करके करेंगे अब नेक्स्ट है आपका A प्लस 2D तो यह भी कर सकते हैं करेंगे ना ठीक यह पहले रफ्लेस को रफ कर देते हैं माइनस फाइव सबसे पहले हमें फाइंड करना है जो था मिस्सिंग टर्म कौनसी है A तो A तो आपने अभी भी निकाला 18 है हमारा यह आपका अंसर आगया और कौनसी में इस इंटर्म है A3 A3 का फार्मुला A प्लस 2D पहले फार्मुला लिखते हैं A आपका 18 2 और D आपका कितना था माइनस 5 18 आप देखे यह प्लस है न और 2 फाइव जा 10 वो भी माइनस में आएगा 18 प्लस माइनस माइनस 10 आपका 18 में से माइनस 10 किया तो कितना आज़र आगया 8 A3 पता चल गया आपको मिसिंग में 8 अब हमने यहां लिख दिया 8 A की वेल्यू अभी निकाली 18 हम कैसे वेरिफाई होंगे हमारा आंसा ठीक है हम A और D दोनों की वेल्यू इसमें रखके देखेंगे क्या हमारा आंसा 13 आ रहा है तो यह रफली थोड़ा सा कर लेंगे A प्लास D हमें गिवन है कितना 13 जो हमारा यह आ रहा है वो आ रहा 18 जो D हमने अभी निकाला वो निकाला माइनस 5 18 माइनस 5 इस उगल टू 13 तो देखें 13 इस उगल टू 13 माइनस के ना 13 अगर यह हमारा रफली ठीक है 13 इस उगल टू 13 थर्ड का थर्ड पार्ट करेंगे उसमें भी दो पार्ट्स आपके मिसिंगे सेम वही प्रोसेस जो भी हमने किया A A2 आपको गिवन है 2 आपको फाइन करना है 3 फाइन करना है 4 आपको गिवन है A फॉर्मला D A प्लस 2D A प्लस 3D राइट चलिए A आपको दे रखाए एक एए दे रखाए आपको गिवन में A is equal to 5 and A4 कितला है 3D ऐसे करें ठीक अब वो A प्लस 3D is equal to इसको mixed fraction को proper fraction 2 नाइन जए 18 18 और 1 19 अपॉंट क्लियर है नवा अब इन दोनों ही equation को solve करना ही के लिए A की putting A4 में करतेंगे putting A equation A4 कर देंगे यह देखिए putting value A in A4 हमने कहा कि A4 में putting कर देंगे तो हम जब इसकी equation को लिखेंगे A plus 3D 19 upon 2 सबसे पहले A की जगह पे आप लिखेंगे 5 अब जो आपका प्लस 5 हो पीछे जागी क्या होगा minus 3D ऐसी रहेगा अब मैंने आपको बताया था इसको डारेक्ट multiply कर लेंगे ऐसी और question में समझाते हो किस तरीके से LCM निकाल लेते हैं इस उकल टू 19 माइनस 10 टू आप इसको माइनस कर दिंगे 19 में से 10 आपने माइनस किया तो कितना अंसर आएगा 9 upon 2 क्लियर अब 9 upon 2 में D की निकालनी है वेल्यू आपको जो 9 upon 2 यहां लिखा था वह एज़िटी जैसी रहेगा जो 3 multiply होता हो इदर आ करके इस तरी के से हो गया स्यूट चेंग त्री त्री जा 9 तो D की वेल्यू कितनी आ गई 3 by 2 clear A और D आपके पास चाहिए आपको given है A D आपने अब यह भी निकाला है A D को प्लस करेंगे A 2 आजएगा A D की वेल्यू रखेंगे A 3 आजएगा उसी साब से हम यह लिकेंगे missing term कौन कौन से हैं आपकी A 2 formula A प्लस G A आपके पास given 5 D 3 by 2 वही आपने इसको multiply कर दिया 2 5 ग 10 प्लस 3 अपन में 2 आपका answer कितना आ गया 10 प्लस 3 13 अपन में 2 clear? next आपका आगया next A की 3 निकालने A प्लस 2 D 5 प्लस 2 D की वेल्यू आप ऐसे लिकेंगे 2 से 2 cancel 5 प्लस 3 equal to 8 clear? जब ऐसे 2 लिखा होता हूँ पनीचे क्रॉस कर देते हैं 5 में डारेक्ट आपने 3 प्लस कर दिया तो आपका answer कितना आ गया? 8 आ गया प्लस 3 ए जब रहल्त रहल गया शुम जब गया को wait को मज एका आ और से 1 के आंपका